अगले कॉलर हैं दिल्ली से दयावती जी स्वागत है आपका नमस्कार मैम जी नमस्कार नमस्कार बाई साव चाहिन आदाब स्वागत तम वेलकम हमारी बेहन के लिए वेलकम बताइए क्या हाल है आपके हाँ ठीक है बाई साव बाई साव मैं यह पूथ रिस्टे थायरेड की दवाई खाते हैं तो उसके बाद नास्ता मतलब कितनी गेर में खाए आदे गंटे बाद और एक यह सवाल है कि जो मैं यह धनिया सोप तोट अर्नमक जतून मिला के जिनको भी देती हुना उनको मतलब य यूरियन में जलन होती है ना उनको बहुत फायदा हो रहा है बहुत जी और एक सवाल यह है तो अभी आपने बता याक्षों के याक्षों में थोड़ी सी जलन सी ना मेरे भी हो जाती है तो यह मुंदी बुत्ती क्या मैं भी खाल लूं ठीके ठीके और क्या सवाल बस इतना है बाई सावी तन्हें बता दो रोद ग्यान लेते रहते हैं कुछ ना कुछ दो सबने में आता है देखो हमारी बेन का फोन आगया आज हमारा दिन बहुत अच्छा जाएगा और मुंडी बुटी आप ले सकते हैं और कोई भी ले सकता है एक मुंडी बुटी खाएंगे तो वाइरल कुछ फिलू चलता है आखों का फिलू चलता है तो पूरे इलाके के इलाकों को हो जाता है एक आदमी दूसरे को देख लेता है तो उसकी भी आखें लाल हो जाती है तो एक साल में एक दो तो सब को खाई लेनी चाहिए मैं भी खा लेता हूं इस साल भूल गया हूं लेकिन आपने याद दिला दिया तो मुझे भी खानी होगी अब क्या सवाल था थाइरेट की अगर कोई दवाई ले रहा है तो खाना कब खाना चाहिए आदा गंटे बात ले लें तो ज्यादा मुनासिब होगा और एक सवाल था इन धनिया सौफ और सौट और जैतुन का जो नमक होता है यूरिन में इंफेक्शन के लिए तो उते बनाके प्रचार प्रसार कर रही है हां देखिए आपको तो सब तजर्बे हो गए शाद मेरी बराबर तजर्बे हो गए यह जिनको पिशाब में जलन होती है मर्दों को कम और महिलां को जादा होती है तो इसकी एक-द शिस्टर ये ऐसी डिटी कब्ज में तो फाइदा करी रहा है और गैस में और ये थाइराइड में भी दे सकते हैं और जो यूरिनली इंफेक्शन है उसमें दे सकते हैं जिसकी क्रेटेनाइन बढ़ जाती है यानि हमारी किड्नी में गंदगी की लिमिट है वन पाइंट इस ज्यादा बढ़ जाए तो हम किड्नी के मरीज हो जाते हैं और फिर हमें डाइलेसी क्या कराना पड़ता है वो लोग भी ले सकते हैं इनको और लिवर के लिए बहुत अच्छा है इसकिन रोग के लिए बहुत अच्छा है ये कितने रोगों में काम आता है मुझे खुद नह उसका है और आप जिसको भी दे रहें उसको फाइदा हो रहा है यह असली चूरन है और दूसरे लोग ना जनक क्या क्या मिला के दे देते हैं लेकिन यह असली चूरन है सुलेमानी चूरन कहते हैं इसे आप याद रखना मेरे नाम सुलेमान है इसे सुलेमानी चूरन कहते है असली दवाई मिल गई तो फायदा होना मुम्किन है